EVM को लेकर के ऐसा लगता है कि ना केवल देश भर में बल्कि पूरी दुनिया में भी भारत की EVM को लेकर के सवाल उठते हैं। और एक ऐसी खबर मैं आज आपको बताने जा रहा हूं, आप खुद हैरान रह जाएंगे। क्या EVM खुलने से पहले कोई आदमी बिल्कुल सटीक, यानी करीब करीब बिल्कुल सटीक बता सकता है कि किस कैंडिडेट के कितने वोट आने वाले हैं? ऐसा हुआ है। BJP के एक नेता ने EVM मशीन खुलने से दो दिन पहले ही उसने बता दिया कि किसके कितने वोट आएंगे, BJP के कितने वोट आएंगे और कांग्रेस के कितने वोट आएंगे। ये वीडियो, ये जो स्क्रीनशॉट है वो खूब तैरने लगा। मैंने जाकर के फेसबुक पर उसको सर्च किया, तो फेसबुक पर सर्च किया तो वो नेता की जो आईडी है वो मुझे मिली और वाकई में हैरान रह गया। और उसके बाद में मैं गया इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर, हमारे साथियों ने यहां पर खोजा उसको, तो जब खोजा तो पाया कि जो उसने लिखा है वही तकरीबन तकरीबन हूबहू उतने ही नंबर है। कमाल की बात है ना, मैं भी ऐसे ही हैरान रह गया। ये हो क्या रहा है? EVM को लेकर के पहले ही इतने सारे सवाल हैं, इतनी सारी चीजें हैं। अब इस व्यक्ति के स्क्रीनशॉट ने तो सबको हिला करके रख दिया। मैं आपको दिखाता हूं, ये आप स्क्रीनशॉट जो है वो आप देखिए, ये स्क्रीनशॉट है, ये BJP के नेता है। आप भी जाकर के चाहे फेसबुक पे ऊपर इनके नाम डाल करके अनिल, या आप जाकर के सर्च करिए, आपको भी ये मिलेगा। और इन्होंने पांच दिन पहले, आज से पांच दिन पहले इन्होंने एक पोस्ट डाला फेसबुक के ऊपर, और क्या लिखा जरा सुनिए। खाचरोद नागदा, ये खाचरोद नागदा जो है वो उज्जैन जिले की एक विधानसभा है। उस विधानसभा को लेकर के इसने लिखा कि खाचरोद नागदा विधानसभा में कुल मत गिरे एक लाख अठहत्तर हजार तीन सौ चौसठ मत। अन्य के और अन्य प्रत्याशी उनके बीच वो टोटल जो अन्य प्रत्याशी है उनको रहे आठ हजार तीन सौ चौसठ मत। भाजपा के जो प्रत्याशी हैं उनके पास मत गए तिरानवे हजार और कांग्रेस के पास में, कांग्रेस के कैंडिडेट के पास में जो कुल वोट डले हैं वो डले हैं सतहत्तर हजार और भाजपा यहां पर जीत गई। EVM खुलने से पहले इस व्यक्ति ने नंबर लिख दिए बाकायदा। देखिए, ये तो कोई भी बता देता है कि फलां सीट पर उसकी लहर है, फलां सीट पर उसका रुझान है, फलां सीट पर वो व्यक्ति जीत रहा है। ये बात तो बहुत व्यक्ति बता सकते हैं, लेकिन ये बात बताना कि फलाने आदमी को इतना वोट मिलेगा और फलाने को इतना वोट मिलेगा, ये बात भी बहुत लोग बता देते हैं कि फलाना आदमी पांच हजार वोट से जीत रहा है, दो हजार वोट से जीत रहा है, दस हजार से, पचास हजार से, बीस हजार से बता देते हैं। लेकिन इतना कहना कि BJP के कैंडिडेट को तिरानवे हजार वोट मिलेंगे और आए कितने मालूम है? तिरानवे हजार पांच सौ बावन। ये अगला देखिए अब आप, अगला देखिए, इसने कहा है कि तिरानवे हजार वोट मिलेंगे और तिरानवे हजार बावन वोट आए हैं, पांच सौ बावन वो वोट आए हैं BJP कैंडिडेट को। यानी इसके कहे में और उसको जो एक्चुअल नंबर मिला है, एक्चुअल जो उसको वोट मिले हैं, केवल 500 वोटों का अंतर है। कांग्रेस के लिए इसने कहा कि सतहत्तर हजार वोट मिलेंगे और कांग्रेस के कैंडिडेट को दिलीप सिंह को मिले हैं वो यहां पर सतहत्तर हजार छह सौ पच्चीस, मतलब कुल 625 का अंतर जो कहा है उससे। और इसके बाद में आप देखिए पूरा जो है इलेक्शन कमीशन का मैंने पूरा उज्जैन का निकाल लिया, ये पूरे उज्जैन का इलेक्शन कमीशन का जो है वो यहां पर दिख रहा है। और इसमें देखिए आप जो है आपको अलग-अलग जो है तस्वीर नजर आ रही होगी और इस तस्वीर के जरिए जो है समझ में आएगा कि किस कैंडिडेट को कितना कितना वोट मिला है। और अगर कैंडिडेट के हिसाब से यहां पर बात करें तो यहां पर अलग-अलग जो प्रत्याशियों का वोट देखेंगे आप, तो अलग-अलग प्रत्याशियों का वोट वो जोड़ लीजिए, वो वही वोट बनता है जो इसने कहा था अन्य के लिए 8000 वोट मिलेगा, वही वोट आया है। अब मैं इसकी एक स्क्रीनशॉट एक और दिखाता हूं, एक अगला स्क्रीनशॉट और देखिए। इसकी जो प्रोफाइल है फेसबुक के ऊपर अनिल के नाम से, वो आपको दिख रही है। और इसका जो टोटल वोट है जो इसने बताया है, टोटल वोट और जो मिला है टोटल वोट जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर है, उसमें केवल 927 का अंतर है। अब इसकी फोटो के बगल में आपको दिख रहा है पोस्टल बैलेट का रिजल्ट, और पोस्टल बैलेट में 927 कुल वोट डले हैं। मतलब इतने इत्तेफाक, इतने इत्तेफाक, एक दो बार, एक दो तो इत्तेफाक हो सकते हैं कि मैंने कुछ बोला, हो सकता है कि वही चीज हो गई, लेकिन इतने नंबर इसने बताए और वही नंबर बिल्कुल हूबहू आए। इसने तो वो जो धीरेन्द्र शास्त्री दावा करता अपने आप में, हालांकि मैं इस प्रकार के दावों पर यकीन करता नहीं, लेकिन जैसे धीरेन्द्र शास्त्री, एक दो और बाबा हैं इस तरह से जो पर्ची वर्ची निकालने का काम करते हैं, इसने तो गजब पर्ची निकाल दी है। अब ये गजब पर्ची निकाली है तब इसको पता है या कहीं और से इसको पता है। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह ने क्या लिखा है जरा देखिए। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह ट्वीट करके कह रहे हैं कि इन दो तस्वीरों पर गौर करें, लाल बैकग्राउंड में BJP कार्यकर्ता लिख रहे हैं कि खाचरोद विधानसभा चुनाव में कितने वोट गिरे हैं और कितने वोट से कौन जीत रहा है। महत्वपूर्ण यह है कि यह पोस्ट मतगणना से दो दिन पहले यानी 1 दिसंबर को लिख दी गई थी और अब नतीजों के दिन तस्वीर मिलाकर के आप देख लीजिए। ये जो है वो दिग्विजय सिंह ने दोनों पोस्टर जो है वो यहां पर पोस्ट किए हैं, दोनों तरह तस्वीरें फोटो जो है स्क्रीनशॉट वो पोस्ट किए हैं और वो पोस्ट करते हुए वही बात लिखी है। ये अब गजब नहीं तो आप बताइए और क्या है, क्या कहेंगे इसको आप? इतना जो है वो संयोग प्रयोग, देखने में नहीं मिलता आमतौर पर। अब इसको ऐसा कौन सा सपना आ गया, किसने बता दिया कि एक तारीख को ये व्यक्ति बता दे रहा है कितने वोट आ रहे हैं, जिस दिन ईवीएम खुली तक नहीं थी। या फिर जो एक बीच में आरोप लगाया गया बालाघाट को लेकर के कि यहां पर पोस्टल बैलेट जो है पहले से खोल दिए गए, फिर उसके बाद में बालाघाट के अंदर कार्रवाई भी हुई, तो क्या ये वो मामला है, उसी तरह का मामला है कि जिस तरह से बालाघाट में पोस्टल बैलेट खोलने को लेकर के चुनाव आयोग ने खुद कार्रवाई की है, कांग्रेस ने शिकायत की, चुनाव आयोग को कार्रवाई करनी पड़ी क्योंकि चुनाव आयोग ने माना कि यहां कहीं ना कहीं नियमों का उल्लंघन हुआ है। तो क्या इसी तरह से इसके क्षेत्र में भी कुछ ऐसा ही हो गया था? और क्या केवल पोस्टल बैलेट नहीं बल्कि ईवीएम भी, उसके भी आंकड़े देख लिए गए? सोच करके देखिए, बड़ी हैरान करने वाली बात है ये। देखिए, एक चीज मैं आपको बताता हूं, एक चीज तो कोई भी बता देगा, वो क्या कि टोटल वोट कितने गिरे हैं, टोटल वोट किसी सीट के ऊपर कितने डाले गए हैं, ये बात कोई भी व्यक्ति बता सकता है। कैसे बता देगा मैं बताता हूं आपको। जैसे कि कुल वोट किसी विधानसभा के अंदर कितने हैं यह भी पता रहता है कि मान लीजिए किसी विधानसभा के अंदर दो सौ, दो लाख तीस हजार वोट हैं और शाम तक जो है ये बात पता चल जाती है कि फलाने बूथ पर इतने वोट डले हैं, फलाने बूथ पर इतने वोट डले हैं, फलाने बूथ पर इतने वोट डले हैं। टोटल वोट जो है जुड़ करके आ जाता है कि एक लाख छियासठ हजार वोट डला है। टोटल वोट जो है वो है दो सौ तीस, दो लाख तीस हजार और सारे बूथों को जोड़ करके वो टोटल वोट बना है एक लाख छियासठ हजार। तो ये बात बता देना तो कोई बड़ी बात नहीं है कि कितने वोट टोटल गिरे, टोटल वोट कितने डाले गए, ये बात बताना जो है कोई बहुत बड़ी बात नहीं, बहुत बड़ा गणित नहीं है। आप सारी अलग-अलग बूथों के जो बस्ते आते हैं शाम को और वो रखे जाते हैं तो वो आदमी बता देते हैं, वो बात बिल्कुल सामान्य है। लेकिन जो हैरान करने वाली बात है वो ये है कि ये व्यक्ति कैसे बता दे रहा है कि टोटल वोट में से कांग्रेस को इतना गया है और BJP को इतना गया है। महज 500 वोटों का अंतर है। आपको याद होगा एक बार इसी तरह से इसी तरह से BJP IT cell के अमित मालविया ने एक बार तारीख डिक्लेयर होने से पहले तारीख ट्विटर पर लिख दी थी चुनाव की, कि फलां तारीख को जो वोटिंग होगी, फलां जगह पर वोटिंग होगी। बाद में उन्होंने अपना ट्वीट वगैरह डिलीट करना पड़ा, चुनाव आयोग से जो है वो पहले उन्होंने कर दिया था। तो क्या ये सब कुछ ऐसे ही चल रहा है क्या? और सोच करके देखिए, अगर सब कुछ वाकई ऐसे ही चल रहा है तो देश के लोगों के साथ में, देश के मतदाताओं के साथ में कितना बड़ा झोल किया जा रहा है। क्या ये वाकई दुख की बात नहीं है?
एक और मैं आपको खबर दिखाता हूं इसी बीच में, एक और खबर देखिए आप, ये हरिभूमि की खबर है और ये 4 दिसंबर की खबर है। 4 दिसंबर को जो है खबर लगी है हरिभूमि अखबार में कि ऐसा प्रत्याशी जिसे खुद का वोट नहीं मिला, लालचंद पटेल इसका नाम है, बीएसपी का कैंडिडेट है और ये कह रहा है कि ईवीएम में गड़बड़ी है या ईवीएम के ऊपर मुझे विश्वास नहीं है, मेरा खुद का वोट, फैमिली के वोट, जिस गांव में मेरी बहन मेरे जीजा रहते थे उनका वोट भी नहीं मिल पाया। अब बताइए, बहन का जीजे का वोट भी ना मिले, परिवार वालों का वोट ना मिले, दो दो चार चार वोट गांव के हिसाब से मिले। ये कह रहा है कि हमने अपनी उम्र खपाई है। दूसरा देखिए न्यूज़ 24 का भी, जिसमें ऊपर नीली पट्टी में लिखा हुआ है कि कहाँ गए मेरे फैमिली के वोट, मुझे ईवीएम पर भरोसा नहीं है। अब ये आदमी कह रहा है कि मैंने अपनी जीवन खपाया है, लोगों के लिए काम किया है, तो कम से कम गांव-गांव के हिसाब से 100-100 वोट, 50-50 वोट तो मिलने चाहिए थे ना भाई। कोई भी आदमी है, मैं भी कहीं अगर कहीं पर घूमता हूँ, सामाजिक कार्य करता हूँ, इस गांव में भी जाता हूँ, उस गांव में भी जाता हूँ, उस गांव में भी अगर कुछ काम करवाता हूँ या कुछ जो है वहाँ पर लोगों के काम आता हूँ, तो जाहिर सी बात है 10-20 घर तो मेरे को कम से कम जानेंगे। दस बीस दस बीस घर तो ऐसे होंगे जहाँ पर मैं जाऊँगा तो कम से कम मेरे को चाय रोटी नाश्ता पानी पूछेंगे लोग, कहेंगे कि हाँ भाई आओ बैठो। और वो 10-20 घर तो ऐसे होंगे ना जो मेरे कहने पर वोट दे देंगे। मैं हार रहा हूँ चाहे जीत रहा हूँ, लेकिन वो आदमी तो कम से कम वोट करेंगे ना। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि आप उस घर में जाओ, रोटी खा करके आ रहे हो, वो घर वाले आपको गाड़ी दे रहे हैं किराए पर, अगर ले जाओ भाई ये 10 दिन गाड़ी तुम रखो, कोई पैसा नहीं देना, कुछ भी नहीं देना, और ये गाड़ी तुम चलाओ, प्रचार करो। अपने उनका लड़का आ रहा है तुम्हारे चुनावी कैंपेन के अंदर, और वो लड़का आकर के मदद करवा रहा है, पोस्टर चिपकवा रहा है, नारेबाजी कर रहा है, और वो आदमी जाकर के वोट भी नहीं देगा। ये चीजें हो रही है। अब न्यूज़ 24 ने एक और जो है इसी तरह से वीडियो पोस्ट, इसी की वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा है कि कहां गए मेरे फैमिली के वोट, मुझे ईवीएम पर भरोसा नहीं है। बीएसपी प्रत्याशी लालचंद पटेल का को नहीं मिला खुद का वोट, बोले ईवीएम में सेटिंग हुई है। सोशल मीडिया पर वायरल हुआ उनका पुराना वीडियो। अब ये न्यूज़ 24 कह रहा है कि पुराना वीडियो है, हालांकि हरिभूमि ने इसको 4 दिसंबर की खबर के नाम पर छापा है। मैं इस बात को जो है स्पष्ट नहीं कर सकता हूं कि ये वीडियो अभी का है या पुराना है, क्योंकि ये जो बात है, ये जो निकल करके चीजें आ रही हैं, इसमें मैंने नहीं देखा कि ये वीडियो अब का है या पहले का है। लेकिन मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि कुछ ना कुछ तो ऐसा लगता है ईवीएम को लेकर के लोगों में बहुत डाउट है, बहुत डाउट है, और निश्चित तौर पर चुनाव आयोग को इन चीजों को दुरुस्त करना चाहिए। बहुत बार ऐसी खबरें निकल करके सामने आती है कि फलां जगह पर हम लोग जा रहे हैं, बटन किसका दबा रहे हैं, पर्ची किसकी निकल रही है, फलां जगह पर हम जा रहे हैं और फलां जगह पर हमारी पर्ची नहीं आई है, फलां जगह पर हम गए तो ईवीएम मशीन बटन दबाने में इतना टाइम ले लिया।
फला जगह पर गए तो फला जगह पर हमारे परिवार के इतने लोग थे, उसमें से दो दो ही लोगों के जो है वो वोट आए हैं, दस लोगों के वोट ही नहीं आए हैं। इस तरह की एक दो नहीं, पता नहीं कितनी शिकायतें हैं। और ये शिकायतें दूर करना किसका काम है? ये शिकायतें दूर करना चुनाव आयोग का काम है। भरोसा पैदा करना चुनाव आयोग का काम है। लेकिन जब जब हम देखते हैं कि खास तबके के अंदर, खास मोहल्लों के अंदर लोगों की वोट वहाँ पर दिखाई नहीं देती है, तो लोगों का विश्वास डगमगाता है। जब लोगों को पता चलता है कि वो जा रहे हैं लेकिन वहाँ से खाली हाथ लौटना पड़ रहा है, तो लोगों को विश्वास डगमगाता है। जब लोग कहते हैं कि इस बूथ पर हमने एक तरफा वोटिंग की है और फिर उसके बाद में नतीजे में वो चीज़ नहीं दिखती है, तो लोगों का विश्वास डगमगाता है। और इसी तरह से अब चुनाव के बाद में मैंने कई खबरें आपको बताई है। हमारा ये मतलब नहीं है बिल्कुल भी कि हम ये कह दें कि चुनाव में, चुनावी प्रक्रिया में हिस्सा नहीं लेना चाहिए या चुनाव में जो है वो बॉयकॉट कर देना चाहिए या चुनाव पूरी तरह से धांधली के साथ हो रहे हैं या चुनाव आयोग पूरी तरह से नकारा निकम्मा है। मैं ये बात बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ। और उल्टा मैं तो ये कहता हूँ, जब जब ग्राउंड पर जाता हूँ रिपोर्टिंग करने के लिए, तब तब मैं ये कहता हूँ कि ये सबसे बड़ा त्यौहार है। जैसे होली, दिवाली, ईद की हमें खुशी होती है, वैसे ही चुनाव की हमें खुशी होनी चाहिए और सबको बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लेना चाहिए। और मैं तो कई बार ये भी कहता हूँ कि 100% वोट इस देश में नागरिकों के लिए कंपलसरी कर दिया जाना चाहिए कि हर नागरिक को वोट डालना ही डालना है। अगर कोई नागरिक कहीं दूर है या स्वास्थ्य कारणों की वजह से नहीं आ सकता है तो उसको चुनाव आयोग को अपनी एक चिट्ठी भेजनी चाहिए कि इस कारण की वजह से या इन वजहों से मैं नहीं आ पा रहा हूं, तो उसको जो है वो रियायत दे देनी चाहिए। बाकी जो भी आदमी है वोट डाल सकता है, उसका वोट 100% कंपलसरी कर देना चाहिए। और उसके बाद में 100% इन पार्टियों को भी अपनी चुनावी मैनिफेस्टो को 5 साल के अंदर पूरा करवाने की चुनाव आयोग की तरफ से कहीं ना कहीं जो है वो कुछ ना कुछ ऐसा नियम कायदा निकालना चाहिए कि जो बात आप मैनिफेस्टो में कह रहे हो, अपने घोषणा पत्र में जो बात कह रहे हो, 5 साल के अंदर उस बात को आप पूरा करके दिखाओगे। और अगर वो पूरा नहीं करता है तो चुनाव आयोग उस पर कुछ जुर्माना लगाए या अगली बार चुनाव लड़ने से उस पर रोक लगाए। क्योंकि लोगों को भ्रमित करके अगर आप वोट हासिल कर ले रहे हो तो ये भी तो चुनाव आयोग के ऊपर बट्टा लगता है। तो खैर ये बातें हैं, शेयर कीजिए इस खबर को, बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है कि कैसे एक व्यक्ति को पता चल जाता है। शेयर कीजिए और आप क्या समझते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी है उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।